Hello guys, welcome back to my channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि character certificate jharkhand में कैसे बनाएं। क्रोम में आ जाना है। अब फिर यहाँ पे टाइप कीजिए character certificate jharkhand, तो सबसे ऊपर वाला जो लिंक आएगा उसमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसको डेस्कटॉप मोड में कर देंगे, ठीक है। डेस्कटॉप मोड में करने के बाद यहाँ पे लॉगिन पे हम लोग रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देंगे। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे click here to register registration yourself, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद एक हम लोगों को पेज आ जाएगा, जो कि यहाँ पे अब सब कुछ डिटेल्स भरना है, ठीक है। तो सबसे पहले में है कि अपना पहला फर्स्ट नेम, फिर सेकंड में मिडिल नेम, फिर लास्ट, लास्ट नेम, ठीक है। फिर इसके बाद, इसके बाद अपना जो भी वो जेंडर है वो भर देना है। आधार कार्ड, ये देखिए ये जेंडर, जेंडर वाला है, पुरुष है या फिर महिला है, ये सब डाल देना है। और फिर इसके बाद ये नीचे आधार कार्ड का नंबर डाल देना है, ठीक है। और नंबर डालने के बाद यहाँ पे जन्म तिथि, मतलब आप किस डेट में जन्म लिए हो, और नीचे में उसके नीचे में ऑटोमेटिकली वो आपका एज आ जाएगा, ठीक है। एज आ जाएगा जितना आपका एज हो रहा है, जैसा कि, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे सबमिट करे पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे हाँ एज, ये डेट ऑफ बर्थ ये सब डालने के बाद सबमिट करे पे क्लिक कर दें। और फिर ये इस साइड राइट हैंड साइड में यहाँ पे mobile नंबर आपका है तो mobile नंबर डाल दीजिए। ईमेल आईडी है तो ईमेल आईडी डाल दीजिए। और यहाँ पे पहचान प्रकार, जैसे आपका आधार कार्ड या फिर वोटर आईडी, राशन कार्ड, मतलब जो भी आपका एड्रेस प्रूफ है वो यहाँ पे डाल करके सबमिट करना होगा आपको। फिर नीचे साइड देखिए आपका एड्रेस पूछ रहा है। एड्रेस में आपका घर का नंबर, गली का नाम क्या है, ठीक है, कॉलोनी नेम, किस शहर में रह रहे हो या फिर आप गांव में रह रहे हो, ठीक है, यहाँ पे सब कुछ डाल देना है। और फिर, फिर यहाँ पे देश, आप तो भारत देश के ही हो, फिर आपका, आप कौन से राज्य से हो, ठीक है, तो आप jharkhand से हो तो jharkhand डाल देना है, जैसे कि हमने इस वीडियो में डाला है। फिर आपका ज़िला, आपका कौन सा ज़िला है, ठीक है, जो आपका ज़िला है आप वहाँ पे डालने के बाद आपका स्टेशन, पुलिस स्टेशन क्या है, फिर उसके बाद पुलिस स्टेशन के बाद आपका ये पिन कोड, पिन कोड डाल दीजिएगा। अब यहाँ पे जो सुरक्षा मतलब सिक्योरिटी के लिए कुछ कुछ पूछा जाता है कि आपका फेवरेट कलर कौन सा है, आपका जन्म कहाँ हुआ था। अगर आप पासवर्ड भूल जाते हो तो ये आप डाल करके आप पासवर्ड को याद रख सकते हो। तो यहाँ पे दो डालना है, तो यहाँ पे ऐड करके आपको डालना होगा, जोड़ जोड़े में क्लिक करके एक और ऐड हो जाएगा। तो फिर आप ये यहाँ पे दो मैंडेटरी है, ठीक है। और फिर यहाँ पे आ, ये हो गया। फिर यहाँ पे पेस्ट करे पे क्लिक कर दीजिएगा तो आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा। और फिर ये आपका, और उससे भी पहले यहाँ पे जो भी आपका आईडी वगैरह डालना है, ईमेल आईडी, यूज़र आईडी वो डाल दीजिएगा, यूज़र आईडी और इस यहाँ पे यूज़र आईडी और आपका पासवर्ड जो भी है वो यहाँ पे डाल करके सबमिट कर दीजिए। लेकिन याद रखें दो बार सबमिट करना है। और फिर तो सबमिट करने के बाद आपका mobile पे चला जाएगा पासवर्ड और ये जो, ये जो भी, तो मेरे mobile पे पासवर्ड चला गया। तो अभी हम यहाँ पे लॉगिन करेंगे, ठीक है। लॉगिन करने के बाद ये कैप्चा डाल देना है। कैप्चा ये देखिए ऐसा इंटरफेस आएगा आपको कैप्चा ये लॉगिन करने के बाद। तो यहाँ पे जहाँ पे हाथ मिलाने वाला आइकन आ रहा है वहाँ पे क्लिक करना है और फिर से यहाँ पे चरित्र प्रमाण पत्र पे क्लिक करेंगे। चरित्र प्रमाण पत्र के पे क्लिक करने के बाद ये फिर चरित्र पे कर, क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे हाँ पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक इंटरफेस आ चुका है जो कि अब यहाँ पे जिस तरह वो फॉर्म फिल किए हुए थे ना, वो तो हम हमारा रजिस्ट्रेशन फॉर्म था, लेकिन ये हमारा फॉर्म फिल करना है, ठीक है। यहाँ पे भी नाम भरना है, मिडिल नेम, लास्ट नेम, ठीक है, आपका पिता या फिर फिर उनका नाम, फिर आधार जो भी है आपका आधार कार्ड, ये सब ये वहाँ पे नंबर डाल दीजिए। फिर आपका जन्म जन्म का ये डेट डाल दीजिए, ऑटोमेटिकली यहाँ भी ले लेगा आपका कितना ईयर हो रहा है। अब ये देखिए इस साइड में, इस साइड में आपको ये आपको ये character certificate किस लिए चाहिए, गवर्नमेंट जॉब के लिए चाहिए, आप यहाँ पे लिख सकते हैं फॉर गवर्नमेंट जॉब, आप किस द्वारा चाहिए, तो ईमेल ईमेल के मदद से हमको चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे आप ईमेल आईडी डाल दीजिए।
और ये डालने के बाद फिर नीचे आपको एड्रेस में पूछा जाएगा कि आप क्या क्या फ़ोटो आपको अपलोड करना है। तो फर्स्ट में जो है एक बार आप ऊपर भी देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए कौन कौन सा क्या अपलोड करना है। तो सबसे पहले फ़ोटो अपलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे तस्वीर में क्लिक कर देना है। तस्वीर में क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे कौन से फॉर्मेट में चाहिए तो ये क्लिक कर देना और यहाँ पे रिमार्क्स में आप फ़ोटो लिख दीजिएगा, ठीक है। फिर सेकंड नंबर में आपको कोई दस्तावेज यानी कि कोई टेंथ का मार्कशीट हो गया या फिर आधार कार्ड हो गया या फिर आपका पैन कार्ड हो गया या फिर कुछ भी, ये अपलोड कर दें। और नीचे में
जो भी आपको यहाँ पे अपलोड करना कर सकते हैं और फिर एक बार आप चेक कर लें और फिर चेक करने के बाद जमा करे पे क्लिक करके फिर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आपके फ़ोन पे मिल जाएगा और थाना से भी आपका कुछ कॉल आएगा और फिर वो फिर बना करके आपको दे देंगे।